भाई इस laptop को तो बिल्कुल भी मत लेना, असू स्टफ है, कहने को तो i5 10 Gen के साथ आता है और 55,000 का price, how does it make any sense, और उससे बड़ी बात यह लगजे है, तुम लोग मुझसे पूछते भी हो कि भाई ये laptop लेना है क्या, नहीं लेना है, बिल्कुल भी नहीं लेना है, फिर अगरा laptop पिछले साल का बहुत ही फेमस Acer Aspire 7 है, आता है Ryzen 5 512 UK के साथ, 8GB की RAM, अच्छी बात है, GTA 1650 आता है, प्राइस तुम देगी सकते है, 53,000 इसका price है, अब इसको लेना बंद करो, doesn't make any sense, पुराना हो चुका है, नया वर्जन आ चुका है, सिफ 3,000 रुपे की बात है, तो laptop पकिन सेम ही है, Aspire 7 है, i5 12 Gen वाला, और ग्राफिक कार्ड भी सेम ही है, 55,000 का ही मिलता है, इसी को लेना है, रिव्यू चुछी है, पिछले वर्जन का और इस वर्जन का, दोरोगा रिव्यू मैं तुम्हें दे दूंगा, चैनल पर चले जाओ, मिल जाएगा सब, मगर Aspire 7 2021 Edition मत लेना, फिर Acer वालो ने एक नया laptop निकाला, Acer Aspire 5, ITX 2050 के साथ आता ही हमारा, i5 12 Gen है, and ITX 2050, 60,000 का ये laptop है, and totally recommended, एक obvious question है, Aspire 5 लेने, फिर Aspire 7 लेने, well guys, दोनों ले लो, दोनों में regret नहीं करोंगे, हाँ, Ray Tracing चाहिए, तो ITX 2050 is your best bet, दोनों के review चैनल पर मिल जाएग comparison, बस, comparison video आ जाएगे, फिर एक ये भी laptop है, जिसके ओपर काफी questions आ रहे है, Lenovo IdeaPad Slim 3 i5 11 Gen वाला, तो मुझे रोक लो यार, भाई, i5 11 Gen लेना, बंद करो, 10 Gen तो भोल जाओ, 11 Gen भी लेनी नहीं है, 50,000 के ऊपर, कोई भी, i5 11 Gen नहीं लेगा, क्योंके, exception है, when you want to go into hardcore programming, उस case में सकते हो, और उस case में भी, मैं avoid करो, क्योंकि मैं Ryzen 5 5600H recommend करूँगा, तो फिर हा, इस laptop को भी मत लेना, फिर इस laptop को consider करो, Lenovo IdeaPad Gaming 3, Ryzen 5 5600H के साथ आता है, 8 GB के RAM में, 512 GB के HD, 4 GB ग्राफिक कार, 120 Hz, Windows 11, and backlit keyboard, and prices का 6000, बढ़िया laptop है, देखो, प्रोग्रामिंग करनी है, इसको ल laptop है, और हाँ, अगर तुम लोगों को यह लगता है, कि वीडियो एडिटिंग में, GPU की मतद से, तुमारी जो rendering होती हो, वो बहुत fast हो जाती है, in fact, Adobe Premiere Pro, खुद minimum 2 GB, और recommended 4 GB ग्राफिक कार्ट करता है, तो अगर तुम Premiere Pro चलाने वाले हो, तो अगर तुम लोगों के पैसे 1 TB HD है, in short, अगर तुम data collect बहुत सादा करती हो, तो तुमें performance drop तो नहीं है, कि SSD दे रहे है, साथ में एक HDD भी दे रहे है, जिसने तुमें games बहुत साले store करने का option मेलेगा, और भी बहुत अच्छे-च्छे फाइदे है, और price इसका अभी भी सस्ता है, usually तुमारा 2-3,000 extra ही पड़ता है, बट यहां पर तुमें offer मिल रहा है, तो मुझे नहीं पड़ता है कब तक चलिएगा, अगर तुम लोग laptop ढूंड रहे हैं, और gaming laptop भी लाप्तॉप तो इसको अभी जाओ, काट में ID करो, फिर एक MSI ब्रावो भी है, अच्छा laptop है, ले सकती हो, इसको कोई दिक् 6600H, Ryzen 5 6600H, सारे laptop जो भी आजकल मार्केट में चल रहे हैं, सबका review तो में मिल जाएगा, और हाँ अगले laptop यह है, HP Victus RX 5500M, बहुत जादा हो प्राइस है, डजन मीक एनी सेंस, यह तुमारा फिलाज 63,000 का पड़ेगा, और 55,000 का laptop अगर 63,000 का पड़ेगा, तो मैं क्यों र 1650, लिक्कत कोई नहीं है, 7,000 का laptop है, और आइडिया पैट, जब मुझे 55 का मिल रहे है, तो मैं अकी तो रहे कम दो, लाप्ताप में इस्यू नहीं है, प्राइस में इस्यू नहीं है, एक हमें ज्यादा अच्छा alternative सस्ता मिल रहा है, सिंपल, फिर अगर तुम लोग उनने का अच्छा संदर laptop है, ब्रैंड उतना ज्यादा फेमस नहीं है, लाप्ताप के मामले में, मी नोटबुक अल्टराइस का नाम है, एंड ये तुम्हारा 58,000 का मिल जागा ध्यान रखना, 16GB वाले वीरेंट की बात करो, यहाँ पर मैं किसी और वीरेंट को मत लेना, 16GB is the only option you should go for फिर बजार में नया नया लाप्ताप आया है, i5 12 Gen वाला HP 15S, इसका रिवीव उपर आई बटर में दे दूँगा, forget it, चैनल पर जाओ, सारे दिख लेना, घड़ा नाम है, ठीक है, तो बड़िया लाप्ताप है, दिक्कत कोई नही है, इस लाप्ताप में भी, ठीक है, बैक 16 का ग्राफिक्स है, और Windows 11, MS Office, और प्राइस इसका 58,000, पिल्कुल बड़िया लाप्ताप, बड़िया प्राइस, बड़िया बिल्ड क्वालिटी, एक नमबर लाप्ताप, दिक्कत कोई नही है, अगर तुम लोग लाप्ताप देखना चाह रहे हो, तो इसको पिल्कुल कर कि यह तुम मिल जाएगा, अगर मिलता है, ऑफलाइन ट्राइ कर लेना, बिल्कुल बड़िया अच्छा लाप्ताप, परफॉमस भी बहुत अच्छी है, और पतला हो, अगर तुम लोग एक ऐसा लाप्ताप देखना हो, और साथ में ग्राफिक काड हो, then guys, date for my review, कल नहीं त बट, देख करो review के लिए, तुम्हों बहुत जल्दी पता चलेगा, यह बहुत ही बड़ी बड़ी ब्राइन है, और बहुत ही बड़ी बिल्ट क्वालिटी है, बाकि हाँ, अगर तुम्हा लाप्ताप इस लिस्ट में नहीं है, तो बहुत साथा चांसे है कि यार, मैंने उस